बस अगरवत्ति लगाने से धूपत्ति लगाने से दिया लगाने से पूजन पाट से पहले सबसे मूल है तुमारी भक्ति और जिस दिन तुमारे हिर्दय में भक्ति का संचार हो जाएगा अगरवत्ति और धूपत्ति की तो जरुवती नहीं पड़ेगी मेरा भोला नाथ सता पोगत हो जाए सामने आ जाएगा आप भावस से को रिजाओ तो सरी तुम भावस नहीं रिजाते हैं बेटे को रिजाने का फ्रियास कर रही है यह खवान city भी भर नेगा है अब पानी भर देगा है तो मन में इतना इंकार ले कि में मंदिर में रोज जाती हूं में पानी चड़ाती हूं में दिया लगाती हूं में बेल पत्री चड़ाती हूं अगर में मंदिर नहीं आउं तो कामी में चले में जाड़ों नहीं लगाऊं तो मंदिर इसाप नहीं में यह नहीं करूं तो ऐसा हो यह नहीं कई-कई माता है मालूम पड़ जाएगा तो जो एसा बोले ही नी तो से केदी जादा घंता मरिज्ज्या ना मर्ड़ दा Đरंका देखे चले की नहीं कि किए किस वात पुलापि दो मीड़ा भाई के मन में अभिमान नहीं था मीड़ा के मन में को बस भाव था निर्मल मन सो मोही पावा और मोही छल छिद्र कपट ना भावा कितने कितने सादू सन्यासी तपस्वी साधाक उपासक तब करकर के मर गए साथ देखो तो सरी सतियुक से उठाओ द्वापर्तक में कितने संत कितने सादू कितने सन्यासी कितने साधक साधना करकर के आस पास में अगनी जला कर तब करकर के मर गया भगवान नहीं मिला उनको मिला क्या नहीं और अगर दो चार का नाम उठा लो प्रहला तब करा नहीं भगवान मिल गया दुरू भगवान मिल गया मीरा भगवान मिल गया नामदेव जी तुकाराम जी भगवान मिल गए करमा भाई, मुक्ता भाई ये जितनी भी आपको मिलेंगे इन्होंने कोई तपसाधना नहीं करी इनको तो भगवान सामने प्रकट हो गए केवल निरमल मन था, भाव शुद्ध था और भाव जब शुद्ध होगा तो भगवान को मिलने में देरी नहीं लगेगी मेरा विश्वनात, मेरा करुणासागर, मेरा तरकालदर्शी, मेरा केलाशी सामने आकर खड़ा हो जाएगा बस केवल तुमारा भाव हम फिर कहते हैं मंदिर में जल चड़ाओ, ना चड़ाओ, तुमारी मरजी तुम भगवान को बेलपत्री चड़ाओ, ना चड़ाओ, तुमारी मरजी तुम भगवान को धोग लगाओ, ना लगाओ, तुमारी मरजी तुम भगवान को फूल चड़ाओ, ना चड़ाओ, तुमारी मरजी बस इतना सा निवेदन है कि मंदिर की चोखट के सामने से जब निकलो तो ये विश्वास रखकर निकलना कि सामने तुमारा दादा परदादा तुमारा पूरवज यहां बेठा हुआ है और उस भगवान शंकर को सब कुछ ग्यात है तुमारा सुख तुमारा दुख सब जान दोता है